कबीर के दोहों का अध्ययन। विरह को अंग। वन। बहुत दिनन की जोवती बाट तुम्हारी राम। जिव तरसे तुझ मिलन कू मनी नहीं विश्राम। संदर्भ प्रस्तुत दोहे डॉक्टर श्याम सुंदर दास द्वारा संपादित ग्रंथ कबीर ग्रंथावली के साखी खंड से लिए गए हैं। इस ग्रंथ के कुल 809 दोहों को 59 अलग अलग अंगों में बांटा गया है। प्रसंग प्रस्तुत दोहे में कबीरदास जी ने विरहिणी आत्मा के परमात्मा से मिलन की व्याकुलता को दर्शाया है। व्याख्या कबीरदास जी कहते हैं कि जीवात्मा अपने प्रियतम परमात्मा से कहती है कि मैं अनंत काल से तुम्हारे आगमन की प्रतीक्षा कर रही हूँ। मेरे प्राण मन तुमसे मिलने के लिए व्याकुल है, मुझे किसी भी दशा में किसी भी प्रकार का चैन नहीं मिलता, अर्थात तुम्हारे दर्शन हुए बिना मुझे चैन नहीं मिलेगा। विशेष आत्मनिवेदन शैली, श्रृंगार रस का वियोग पक्ष, भावात्मक रहस्यवाद की व्यंजना, भाषा खिचड़ी, छंद दोहा। टू। येहु तन जाली मसी करोन, लिख राम का नाव। लेखान करून करक की लिखी लिखी राम पठाओ। संदर्भ प्रस्तुत दोहे डॉक्टर श्याम सुंदर दास द्वारा संपादित ग्रंथ कबीर ग्रंथावली के साखी खंड से लिए गए हैं। इस ग्रंथ के कुल 809 दोहों को 59 अलग अलग अंगों में बांटा गया है। प्रसंग कबीरदास जी ने यहाँ आत्मा की तड़प की तुलना एक विरहिणी के वियोग से की है। व्याख्या कबीरदास जी कहते हैं कि विरहिणी कहती है कि अब यह अवस्था मेरे लिए असहनीय है। इस वियोग के कारण मैं अपने शरीर को जलाकर उसकी राख से स्याही बनाऊं और हड्डियों की कलम बनाकर उनसे राम का नाम लिखूं और राम नाम लिखकर उसे उनके पास भेजूं ताकि उन्हें यह पता लगे कि विरहिणी उनके वियोग में कितनी तड़प रही है। तब जाकर हो सकता है कि वे मुझे दर्शन दे दें। विशेष गुरु की महिमा का अतिशयोक्तिपूर्ण वर्णन। भाषा सहज सरल, दोहा छंद, लखी लिख में अनुप्रास अलंकार। थ्री। अंशड़ियां झाई पड़ी, पंथ निहारी निहारी। जीभड़ियां छाला पड़ैया, राम पुकारी पुकारी। संदर्भ प्रस्तुत दोहे डॉक्टर श्याम सुंदर दास द्वारा संपादित ग्रंथ कबीर ग्रंथावली के साखी खंड से लिए गए हैं। इस ग्रंथ के कुल 809 दोहों को 59 अलग अलग अंगों में बांटा गया है।
प्रसंग यहाँ विरह व्यथा का आँखों व जीभ पर पड़ने वाला प्रभाव दर्शाया गया है। व्याख्या कबीर कहते हैं कि भगवत प्राप्ति इतनी सहज नहीं है। भगवान की राह देखते देखते मेरी आँखों में झाई पड़ गई, अर्थात वे धुंधला गई। राम राम पुकारते पुकारते जीभ में छाले पड़ गए। इतनी विरह व्यथा के बाद भी अभी प्रभु दर्शन संभव नहीं हुआ। विशेष विरह का अत्यंत कारुणिक एवं मार्मिक वर्णन। भाषा सहज सरल, भक्ति रस। संयोग श्रृंगार का वियोग पक्ष। फोर। परबती परबती में फिरिया, नैन गवाये रोई। सो बूटी पाउन नहीं, जाता जीवनी होई। संदर्भ प्रस्तुत दोहे डॉक्टर श्याम सुंदर दास द्वारा संपादित ग्रंथ कबीर ग्रंथावली के साखी खंड से लिए गए हैं। इस ग्रंथ के कुल 809 दोहों को 59 अलग अलग अंगों में बांटा गया है। प्रसंग कवि ने यहाँ परमात्मा के विरह में पड़ी आत्मा की व्यथा को स्वर दिया है। व्याख्या कबीरदास परमात्मा के मिलन की प्यासी आत्मा के माध्यम से कहते हैं कि मैं उसकी खोज में पर्वत पर्वत भटका, रो रो कर अपनी आँखें खराब की, लेकिन अभी तक उसकी प्राप्ति नहीं हुई। यदि उससे मिलन नहीं हुआ तो मेरा अंत हो जाएगा और जीवन व्यर्थ चला जाएगा। विशेष पूर्णत्व के बिना जीवन व्यर्थ हो जाता है। सघुकड़ी भाषा, दोहा छंद। वियोग श्रृंगार, अनुप्रास अलंकार। फाइव। सुखिया सब संसार है, खाए अरु सोवे। दुखिया दास कबीर है, जागे अरु रोवे। संदर्भ प्रस्तुत दोहे डॉक्टर श्याम सुंदर दास द्वारा संपादित ग्रंथ कबीर ग्रंथावली के साखी खंड से लिए गए हैं। इस ग्रंथ के कुल 809 दोहों को 59 अलग अलग अंगों में बांटा गया है। प्रसंग यहाँ कबीर यह स्पष्ट कर रहे हैं कि विशिष्ट लोग आत्मोन्नति पूर्णत्व के तत्पर रहते हैं, इसलिए अन्यों की तरह खा सोकर ही सुखी नहीं हो जाते। व्याख्या कबीरदास जी कहते हैं कि इस संसार में सभी प्राणी सुखपूर्वक अपना जीव व्यतीत करते हैं। वे चिंतारहित होकर खाते पीते और चैन की नींद सोते हैं, लेकिन कबीरदास है जो दुखी आत्मा है, जो परमात्मा के विरह में रात भर जागता रोता रहता है। कहने का तात्पर्य यह है कि सामान्य प्राणी तो सांसारिक आकर्षणों में मग्न रहता है और आनंदपूर्वक जीवन व्यतीत करता है, लेकिन एक सच्चा साधक परमात्मा की प्राप्ति के लिए निरंतर रात दिन साधना करता रहता है, विरहाग्नि में जलता रहता है। उसके दर्शन झाले पर रात भर जागकर रोता रहता है। विशेष जागरणशील व्यक्ति जनसामान्य की तरह खाने सोने तक सीमित नहीं रहता। लोकभाषा के सहज सरल शब्द। दोहा छंद, करुण रस, श्रृंगार रस का वियोग पक्ष।